अच्छा नन्हे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि शहद की मक्खियाँ भिनभिनाती क्यों हैं? बच्चों, शहद की मक्खियों से आने वाली भिनभिनाहट की आवाज़ उनके परों की तेज़ हरकत से पैदा होती है। परों की तेज हरकत से हवा में हलकोरे बनते हैं और ये गूंज तख्लीक करने का सबब बनते हैं। तमाम पतंगे अपने परों को फड़फड़ाने यानी ऊपर से नीचे लाने पर मुश्तमिल होती है और बहुत तेज होती है ये आवाज़। लेकिन कुछ पतंगे अपने परों को बहुत आहिस्ता हरकत देते हैं। मसलन तितली अपने परों को हर सेकंड में छह से दस मरतबा हिलाती है। ऐसी सुस्त हरकत से भिनभिनाहट की आवाज़ नहीं पैदा होती। दूसरे हशरातुल अर्ज़ मसलन मच्छर वगैरह अपने छोटे छोटे परों को निस्बतन तेज़ हरकत देते हैं, चुनाचे उनकी आवाज़ भी कम होती है और सिर्फ उस वक्त सुनाई देती है जब हमारे कानों के वो करीब होते हैं। शहद की मक्खियों के पर बड़े होते हैं और उनकी हरकत नहायत तेज़ होती है। ये हरकत एक सेकंड में 300 से 400 मरतबा अमल में आती है। चुनाचे ऐसी आवाज़ पैदा होती है जो दूर से भी सुनाई देती है। और नन्हे दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि कशिश सिक़ल के असरात की वजह से आपका वज़न उस वक्त थोड़ा कम हो जाता है जब चांद ऐन आपके सर के ऊपर आ जाता है। और छह टांगों वाले जानवर में कॉकरोच का शुमार दुनिया के तेज़ तरीन जानवरों में किया जाता है। ये एक मीटर का फासला सिर्फ एक सेकंड में तय कर लेता है। और सिर्फ दो जानवर ऐसे हैं जो सर को मोड़े बगैर पीछे की जानिब देखने की सलाहियत रखते हैं। क्या आप जानते हैं कौन से हैं? चलिए हम बताते हैं, जिनमें पहला खरगोश और दूसरा है तोता। एक ब्लू व्हेल रोजाना तीन टन तक ग़िज़ा खा सकती है, लेकिन इसके साथ ही एक दिलचस्प हकीकत ये भी है बच्चों कि ये बगैर कुछ खाए छः महीने तक आसानी से जिंदा रह सकती है।